विद्यार्थी मित्रों, आज हम हिंदी साहित्य के आदिकाल के अंतर्गत कुछ स्थूल रचनाकारों का परिचय देखने वाले हैं, जिनमें महत्वपूर्ण कवि है अमीर खुसरो जी। अमीर खुसरो खड़ी बोली हिंदी के प्रथम कवि है, सूफियाना कवि है, ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के मुरीद है। इनका जन्म ईस्वी सन बारह सौ तिरपन में हुआ था। खुसरो के पिता अमीर सैफुद्दीन मोहम्मद उनके जन्म से पूर्व तुर्की में लचिल कबीले के सरदार थे। कबीलों के आपसी संघर्ष से घबराकर वे हिंदुस्तान आ गए और उत्तर प्रदेश के एटा ज़िले के पटियाली नामक गाँव में बसे। इत्तेफाकन उनका संपर्क सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमश के दरबारियों से हुआ। आपने साहस और सूझबूझ से ये सरदार बन गए और वहीं एक नवाब की बेटी से शादी हो गई और तीन बेटे उन्हें हुए। उनमें बीच वाले अबुल हसन ही अमीर खुसरो थे। इनके पिता खुद तो खास पढ़े न थे, पर उन्होंने इनमें ऐसा कुछ देखा कि इनके पढ़ने का उम्दा इंतज़ाम कर दिया। एक दिन वे इन्हें ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के पास ले गए, जो कि उन दिनों के जाने माने सूफी संत थे। तब इनके बाल मन ने उत्सुकतावश जानना चाहा कि वे यहाँ क्यों लाए गए। तब पिता ने कहा कि तुम इनके मुरीद बनोगे और यहीं अपनी तालीम हासिल करोगे। उन्होंने पूछा, जिज्ञासावश मुरीद क्या होता है? उत्तर मिला, मुरीद होता है इरादा करने वाला, ज्ञान प्राप्त करने का इरादा करने वाला। बालक अबुल हसन ने मना कर दिया कि उसे नहीं बनना किसी का मुरीद, और वे दरवाजे पर ही बैठ गए। उनके पिता अंदर चले गए। बैठे बैठे इन्होंने सोचा कि ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया अगर ऐसे ही पहुँचे हुए हैं तो वे अंदर बैठे बैठे ही मेरी बात समझ जाएँगे जो मैं सोच रहा हूँ। और उन्होंने मन ही मन संत से पूछा कि मैं अंदर आऊँ या बाहर से ही लौट जाऊँ। तभी अंदर से औलिया का सेवक हाजिर हुआ और उसने उनसे कहा कि ख्वाजा साहब ने कहलाया है कि जो तुम अपने दिल में मुझसे कुछ कह रहे हो वो मैंने जान लिया है, और उसका जवाब यह है कि अगर तुम सच्चाई की खोज करने का इरादा लेकर आए हो तो अंदर आ जाओ।
लेकिन अगर तुम्हारे मन में सच्चाई की जानकारी हासिल करने की तमन्ना नहीं है तो जिस रास्ते से आए हो वापस उससे चले जाओ। फिर क्या था, वे जा लिपटे अपने ख्वाजा से। तब से इन पर काव्य और गीत संगीत का नशा सा तारी हो गया और इन्होंने ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया को अपना प्रिय मान अनेकों गजलें और शेर कहे। कई दरबारों में अपनी प्रतिभा का सिक्का जमाया और राज्य कवि बने। पर इनका मन तो ख्वाजा में रमता था और ये भटकते थे उस सत्य की खोज में जिसकी राह दिखाई थी ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया ने। एक बार की बात है, तब खुसरो गयासुद्दीन तुगलक के दिल्ली दरबार में दरबारी थे। तुगलक खुसरो को तो चाहता था, मगर हजरत निज़ामुद्दीन के नाम तक से चिढ़ता था। खुसरो को तुगलक की यही बात नागवार गुजरती थी, मगर वो क्या कर सकता था। बादशाह का मिजाज। बादशाह एक बार कहीं बाहर से दिल्ली लौट रहा था, तभी चिढ़ कर उसने खुसरो से कहा कि हजरत निज़ामुद्दीन को पहले ही आगे जाकर यह संदेश दे दो कि बादशाह के दिल्ली पहुंचने से पहले ही वे दिल्ली छोड़कर चले जाए। खुसरो बड़े विचलित हुए। फरमान बादशाह का था। खुसरो को इस फरमान से बड़ी तकलीफ हुई, पर अपने संत को ये संदेश कहा और पूछा, अब क्या होगा? कुछ नहीं, तुम घबराओ मत। हनुज दिल्ली दूरस्थ, यानी अभी बहुत दिल्ली दूर है। सचमुच बादशाह के लिए दिल्ली बहुत दूर हो गई। रास्ते में ही एक पड़ाव में उनका जो है तो मृत्यु हो गया। तभी से यह कहावत अभी दिल्ली दूर है प्रचलित हो पड़ी। खुसरो की शायरी में सबसे प्रथम हिंदी में ये प्रचलित हुई। छह वर्ष तक ये जलालुद्दीन खिलजी और उसके पुत्र अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में भी रहे। ये तब भी अलाउद्दीन खिलजी के करीब थे जब उसने चित्तौड़गढ़ के राजा रतन सेन की पत्नी पद्मिनी को हासिल करने की ठान ली थी। तब ये उसके दरबार के हुसूर शायर के किताब से सुशोभित हुए। इन्होंने पद्मिनी को बल के जोर पर हासिल करने की, करने के प्रति अलाउद्दीन खिलजी का नजरिया बदलने की कोशिश की।
ऐसा करने से असली खुशी नहीं हासिल होगी। स्त्री हृदय पर शासन स्नेह से ही किया जा सकता है। वो सच्ची राजपुतानी जान दे देगी, आप उसे हासिल नहीं कर सकेंगे। यानी कि खुसरो जी ने राजा को, बादशाह को, अलाउद्दीन खिलजी को यहाँ पर पद्मावती के संबंध में अपनाने के इरादे से उसका मन परिवर्तन करने का कार्य किया और वो राजपुतानी है और राजपूत लोग जो है तो जोहर क्या करते थे और वो जान दे देंगे, आपके हाथ में नहीं आएगी। श्री हृदय को या श्री हृदय पर शासन करना है तो वो ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं, स्नेह से करना चाहिए। इस बात को उन्होंने जो है तो उनके मन में स्थान देने के लिए कार्य किया और परिणाम ये हुआ कि खिजली ने खुसरो की बात मान ली कि हम युद्ध से उसे पाने के इरादा तो नहीं करते, लेकिन जिसके हुस्न के चर्चे पूरे हिंद में है उसका दीदार तो करना चाहेंगे। तब स्वयं अमीर खुसरो पद्मिनी से मिले। शायर खुसरो के काव्य से परिचित पद्मिनी उनसे बिना पर्दे के मिली और उनका सम्मान किया। रानी का हुस्न देख स्वयं खुसरो भी दंग रह गए। इतनी आला खूबसूरत ऊपर वाले ने उसे बनाया हुआ था, उसका जितना विवरण जितना वर्णन उस किया जाए वो कम था। और फिर उन्होंने रानी को अलाउद्दीन खिलजी के बदले इरादे से वाकिफ कराया कि आप अगर युद्ध टालना चाहे तो एक बार उन्हें स्वयं को देख भर लेने दे। इस पर रानी का जवाब नकारात्मक था। उन्होंने कहा, आत्मा का अपमान होगा। इस पर अनेकों अनेक तर्कों और राजपूतों की टूटती शक्ति और युद्ध की संभावना के आपत्ति काल के में पड़ी इस रानी ने अप्रत्यक्षता अपना चेहरा दर्पण के आगे ऐसे कोण पर बैठकर अलाउद्दीन खिलजी को दिखाया, दिखाना मंजूर किया कि वो दूर दूसरे महल में बैठकर मात्र प्रतिबिंब देख सके। किंतु कुछ समय बाद जब अलाउद्दीन खिलजी ने उनका अक्स आईने में देखा तो बस देखता ही रह गया, देखता ही रह गया, भूल गया अपने फैसले को और पद्मिनी के हुस्न का जादू उसके ऊपर सर चढ़ गया। इसी जुनून में वो उसे पाने के लिए बल का प्रयोग कर बैठा और पद्मिनी ने उसके नापाक इरादों को भाप उसके महल तक पहुँचने से पहले ही जोहर कर लिया था। इस घटना का गहरा असर अमीर खुसरो के मन पर पड़ा हुआ है।
और वे हिंद की संस्कृति से और अधिक जुड़ गए और उन्होंने माना कि अगर हम अधिक जुड़ गए, हम तुर्कों को हिंद में रहना ही है तो पहले हमें हिंद वासियों के दिल में रहना पड़ेगा। और इसके लिए पहली ज़रूरत है कि हम हिंदवी सीखे। हिंदवी किसी तरह से अरबी फारसी के मुकाबले कमतर नहीं। दिल्ली के आसपास बोली जाने वाली भाषा को हिंदवी नाम सबसे पहले अमीर खुसरो ने ही दिया। यही शब्द बाद में हिंदी बना और यही तुर्की कवि हिंदी का पहला कवि बना। ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया हर रोज ईशा की नमाज़ के बाद एकांत साधना में तल्लीन हो जाया करते थे और इस एकांत में विघ्न डालने की अनुमति किसी शिष्य को नहीं थी। सिर्फ़ खुसरो के अलावा वहाँ उनके पास कोई पहुँच नहीं सकता था। औलिया इन्हें जी जान से चाहते थे। वे कहते, मैं और सबसे उब सकता हूँ। यहाँ तक कि अपने आप से भी उकता जा सकता हूँ। कभी कभी लेकिन खुसरो से नहीं उकता सकता। और यह भी कहा करते थे कि तुम खुदा से दुआ मांगो कि मेरी उम्र लंबी हो, क्योंकि मेरी ज़िंदगी ही तेरी ज़िंदगी से जुड़ी है, मेरे बाद तू ज़्यादा दिन नहीं जी सकेगा। और यह मैं अभी से जान गया हूँ, खुसरो अपने लंबी उम्र की ख्वाहिश नहीं रखते थे। मैं चाहता हूँ तो अभी और ज़िंदा रह और अपनी शायरी से जहाँ महका दे। और हुआ भी यही, अमीर खुसरो किसी काम से दिल्ली से बाहर कहीं एक गए हुए थे, वहीं उन्हें अपने ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के निधन का समाचार मिला। समाचार क्या था? खुसरो की दुनिया लूटने की खबर थी। वे सन्निपात की अवस्था में दिल्ली पहुँचे। धूल धूसरित खान खां के द्वार पर खड़े हो गए और साहस न कर सके अपने पीर की मृत देह को देखने का। आखिरकार जब उन्होंने शाम के ढलते समय पर उनकी मृत देह देखी तो उनके पैरों पर सर पटक पटक कर मूर्छित हो गए और उसी बेसुध हाल में उनके ओटों से निकला, कोरी सोए सेज पर मुख पर डारे केस, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर अपने साँझ बही चौदेश। अपने प्रिय के वियोग में खुसरो ने संसार के मोहजाल को काट फेंका, धन संपत्ति संपूर्ण दान कर डाली, स्वयं काले वस्त्र धारण कर लिए और अपने पीर की समाधि पर जा बैठे, कभी न उठने का दृढ़ निश्चय कर कर और वहीं बैठकर प्राण विसर्जन करने लगे। कुछ दिन बाद ही पूरी तरह विसर्जित होकर खुसरो के अपने प्रिय से, खुसरो के प्राण अपने प्रिय से जा मिले। पीर की वसीयत के अनुसार अमीर खुसरो की समाधि भी अपने प्रिय की, प्रिय पीर की समाधि के पास ही बना दी गई है। आज तक दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन की समाधि के पास बनी अमीर अमीर खुसरो की समाधि मौजूद है। हर बरस यहाँ उर्स मनाया जाता है। हर उर्स का आरंभ खुसरो के इसी दोहे से किया जाता है। गोरी सोई सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर अपने साँझ भई चहु देश। अमीर खुसरो की लगभग निन्यानवे पुस्तकों का उल्लेख मिलता है, किंतु बाईस ही अब उपलब्ध है। हिंदी में खुसरो की तीन रचनाएँ मानी जाती है, किंतु इन तीनों में केवल एक खालिक बारी उपलब्ध है। इसके अतिरिक्त खुसरो की फुटकर रचनाएँ भी संकलित है, जिनमें पहेलियाँ, मुकरियाँ, गीत, निस्बतें और अनमेलियाँ हैं। ये सामग्री भी लिखित में कम उपलब्ध है, वाचक रूप में इधर उधर फैली हुई है, जिसे नागरी प्रचारणी सभा ने खुसरो की हिंदी कविता नामक छोटी पुस्तक के रूप में जो है तो प्रकाशित किया हुआ है। देख लीजिए, अमीर खुसरो में हमें दिखाई देता है कि अनेक अंतर्विरोध थे। एक और वे सज्जू जलालुद्दीन, अलाउद्दीन खुजली, खिजली, तुगलक आदि के राजकवि थे, तो दूसरी ओर सूफी फकीर निजामुद्दीन औलिया के पट शिष्य। एक और दरबार था तो दूसरी ओर मठ। एक और वे कट्टर बादशाह और मुल्लाओं से घिरे थे तो दूसरी ओर सूफी फकीरों से। एक और वे फारसी में लिखते थे तो दूसरी ओर खड़ी बोली में। एक और अलाउद्दीन की कट्टरता की अतिशयोक्तिपूर्ण प्रशंसा करते थे तो दूसरी ओर सूफी फलसफे के प्रकाशन में वीरांगनी के सुल्तानों पर मरसिया पढ़ते थे। खुसरो की फारसी रचनाओं के बारे में तो मैंने जिक्र किया, हिंदी के रचनाओं के बारे में भी जिक्र किया और उनकी हिंदी कविता से जो नमूने पाए जाते हैं उनके कुछ एक निम्न लिखित महत्वपूर्ण जो है तो यहाँ पर उदाहरण मैं आप लोगों के सम्मुख प्रस्तुत करने वाला हूँ। जैसे कि आपने देखा, मैंने पहले ही आपको बताया कि निजामुद्दीन औलिया के मृत्यु के पश्चात ये किस तरह से सदमे में रहे और उनके मुख से जो है तो कौन सा दोहा निकला जो कि मैंने इससे पूर्व ही आप लोगों को सुनाया। गोरी सोए सेज पर मुख पर डाले केस, चल खुसरो घर अपने रैन भई चौदेश। उसी प्रकार इन्होंने पहेलियाँ, मुखरियाँ वगैरह भी लिखी हुई है। उनकी एक प्रसिद्ध पहेली भी मैं आप लोगों के सम्मुख रखना चाहता हूँ। एक थाल मोती से भरा, सबके सर पर औंधा धरा, चारों ओर वो थाली फिरे, मोती उससे एक न गिरे। अब देख लीजिए ये क्या है, इनकी पहेली है। एक थाल है, मोतियों से भरा हुआ है, सबके सर के ऊपर औंधा धरा हुआ है, चारों ओर वो थाली फिरे, मोती उससे एक न गिरे। क्या है जी भाई, आप बता सकते? देख लीजिए, आप भी बता सकते हैं, इतना कुछ मुश्किल नहीं है बताना। पहचानिए थोड़ा जो है तो आप उस पर ये कीजिए, यानी कि चिंतन मनन कीजिए, या मुझे लगता है कि आप जो है तो उस पर जोर दीजिए, यकीनन आप बता सकेंगे। कौन बता सकता है भाई आप में से, बताइए। देख लीजिए, एक थाल है, मोतियों से भरा है, सबके सर पर औंधा धरा है, चारों ओर वो थाली फिरे, मोती उससे ना गिरे। नहीं, देख लीजिए, मैं ही बता देता हूं आपको। ये क्या है? आकाश, आसमान। देखिए ऊपर देखिए आप आसमान की तरफ एक जो है तो थाल है, थाल जैसा है, है ना, उसका आकार देखिए कैसा है, थाल जैसा है, मोतियों से यानी सितारों से भरा हुआ है, सबके सर के ऊपर औंधा धरा है, वो चारों ओर थाली फिरती है, एक भी मोती यानी एक भी तारा उससे जो है तो न टूटता न गिरता है ना। उसी प्रकार देखिए दूसरी भी उनकी एक जो है तो पहेली आपके सामने रखकर इनका जीवन परिचय मैं यहाँ पर समाप्त करने का प्रयास कर रहा हूँ। बीसों का सर काट दिया, ना मारा ना ना खून किया। देख लीजिए, बीसों का सर काट लिया, ना मारा ना खून किया। कौन बताता भाई आप में से? हाँ, किसको आता बोलिए, बड़ा आसान है, फिर से एक बार सुन लीजिए। बीसों का सर काट लिया, ना मारा ना ना खून किया। क्या है, अपने हाथ के और पैर की उंगलियां कितनी है देखो भला, गिनो भला आप। पांच और पांच दस हाथ के हो गए, पांच और पांच पैर के हो गए, है ना, कितने हो गए, बीस हो गए। ये नाखून है। आ गया समझ में आपके या नहीं आया? फिर से देख लीजिए और बताइए मुझे आप सही है या नहीं है।